तो गाइस अगर आप भी इस तरह का photo एडिटिंग करना चाहते हैं सिर्फ एक क्लिक में तो आप आराम से कर सकते हैं। तो गाइस मैं इस photo को एडिटिंग किया हूँ सिर्फ एक क्लिक में। तो चलिए मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। आप इस तरह का photo कैसे बना सकते हैं। तो इस तरह का photo बनाने के लिए गाइस मैं यहाँ से बैक आ जाता हूँ। बैक आने के बाद आपको सबसे पहले यहाँ पे प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। तो चलिए मैं अपना फ़ोन पे यहाँ पे प्ले स्टोर को ओपन करता हूँ, आपको भी कर देना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद आपको ऊपर पे सर्च बार पे टाइप करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे लिखना है lightroom, L I G S T light R double O M room, Lightroom. उसके बाद आपको सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद देखिए ऊपर पे आ चुका है एडोब lightroom photo एडिटर। आपको इसी को पहचान लेना है। उसके बाद आपको इसको इंस्टॉल कर देना है। इंस्टॉल करने के बाद मैं इस पर क्लिक करता हूँ। आपको भी इंस्टॉल करने के बाद इसको ओपन कर देना। ओपन होने के बाद गाइस आपको यहाँ पे नीचे पे एक प्लस वाले ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको यहाँ से प्लस पे क्लिक कर देना है। प्लस पे क्लिक करने के बाद आपका यहाँ पे photo का फाइल ओपन होकर के आ जाएगा, जो कि आपका फाइल रहेगा, ठीक है। तो आप अपना photo यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं जिस photo को आप एडिटिंग करना चाहते हैं। तो मैं आपको दिखाने के लिए यहाँ से दो photo को हम सेलेक्ट कर लेते हैं। आप चाहे तो आप यहाँ से जितना मन उतना photo आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। आप जिस photo को एडिटिंग करना चाहते हो तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये हरा वाला टिक आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ से नीचे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, ऐड वाले ऑप्शन है, तो आपको यहाँ आप खुद देख रहे हैं इस पर। तो मैं यहाँ से नीचे ऐड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। ऐड वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद गाइस ऊपर पे यहाँ पे एल photo आ चुका है, ठीक है। तो ये दोनों photo ऊपर पे ऐड हो चुका है, तो आपको ऊपर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो आप खुद देख सकते हैं ये दो photo आ चुका है। आप चाहे तो आप उतना photo को यहाँ पे ऐड कर सकते हैं जितना मन चाहे आपका, ठीक है। उसके बाद गाइस मैं एक preset का लिंक डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, आप उसको सिर्फ एक क्लिक में डाउनलोड कर सकते हैं। तो उस preset का लिंक मैं नीचे पे दे चुका हूँ, तो आप चाहे तो आप वहाँ से जा करके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद गाइस आपको फिर से प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद फिर से आपको उस preset को ऐड कर देना है। तो मैं आपको दिखाने के लिए ये रहा मेरा preset black orange है, ठीक है। तो मैं फिर से यहाँ पे ऐड वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। ये preset यहाँ पे ऐड हो चुका है, तो आप खुद देख सकते हैं ये नीचे पे ऑटोमेटिक आ जाएगा, ठीक है। ये आ चुका है गाइस, ठीक है। आने के बाद आपको इस वाले preset पे क्लिक करना है, तो आपको ऊपर पे थ्री डॉट पे क्लिक करना है। ये रहा थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे कॉपी सेटिंग्स, तो आपको इस पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको यहाँ से यस वाले चिन्ह पे क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद गाइस आपको उस वाले photo को सिलेक्ट कर लेना है जिस photo को मतलब आप एडिटिंग करना चाहते हैं। तो मैं आपको दिखाने के लिए इस photo को हम ले लिए हैं, ठीक है। तो इस वाले photo लेने के बाद गाइस आपको फिर से थ्री डॉट पे क्लिक करना है ऊपर पे, और उसके बाद यहाँ पे नीचे पे पेस्ट सेटिंग है, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। करने के बाद गाइस ये देखिए ऑटोमेटिक इसका कलर किस तरह से चेंज हो चुका है सिर्फ एक क्लिक में। उसके बाद गाइस आपको सेव करना है। सेव करने से पहले गाइस आप अगर चाहते हैं तो इसका लाइट बढ़ाने के लिए, शकल का लाइट मतलब हाईलाइट बढ़ाने के लिए, उसके बाद आप यहाँ से ऑटो पे क्लिक कर सकते हैं। नीचे पे ये रहा ऑटो का ऑप्शन, मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं इसका लाइट कुछ इस तरह से बढ़ चुका है, ठीक है। अगर आप लाइट नहीं बढ़ाना चाहते हो तो आपको बैक करना है, तो ऊपर पे इस वाले बैक पे क्लिक करना है और इसका लाइट बैक हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको सेव करना है, तो सेव करने के लिए आपको ऊपर पे शेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे सेव टू डिवाइस पे क्लिक करना है और ये photo आपका गैलरी पे सेव हो जाएगा।